हंतो भाया जी और सब बढ़िया तो भाया जी बच्पन में पैंसिल के मामले में बच्चों में लड़ाई छिर जाती थी कई तो अपसरा पैंसिल का यूज करते थे तो कई नेटराज का लेकिन सायद आपको ये बात नहीं पताओ कि बले ही आपकी पसंद अपसरा हो या नेट जो भी पैंसिल करीदें दोनों में से पैसे शिर्फ एकी कमपनी के पास जाते हैं इन दोनों पैंसिल को एकी कमपनी बनाती है और वो है हिंदुस्तान पैंसिल प्रैवेट लिमिटीड और ये कोई छोटा मोटा आकड़ा नी बलकि ये कमपनी हमारे भारत में प्रती दिन crazy लाग पैंसिल्स बेचती है अब दोस्तों कई बच्चे तो पैंसिल्स से लिखते कम हैं और चबाते जादा हैं लेकिन दोस्तों ऐसे में क्या आपके दिमाग में कभी ये आया है कि पैंसिल लेड को पैंसिल में बरा कैसे जाता है और कैसे पैंसिल फैक्टरे में बनाई जाती इस वीडियो में आप इसके बनने के सारे प्रोसेस को जानेंगे लेकिन दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए है तो क्यों न उस सब्सक्राइब वाले बटन के साथ थोड़ा रोमेंस हो जाए तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तो पैंसिल बनाने के लिए सबसे पहले उसकी लेड पर काम होता है जैसे कि ग्रेफाइट पानी और कले को अच्छी तरह से मिक्स किया जाता है अब इसके बाद प्रेसिंग मशीन इस मिक्सर को लेड का अकार देकर भार निकालती है अब इसके नेक्स्ट प्रोसेस में लेड को ड्राई किया जाता है और फिर उनी लेड को 1500 डिग्री फेरनाइट पर पकाया जाता है ताकि ये सक तोसके अब इस लेड को वेक्स में डुबोया जाता है और अगर colorful pencil बनानी है तो wax या फिर clay में color मिलाया जाता है अब दोस्तो लेड तो बन गई लेकिन अब हम इसे लकडी में डालेंगे कैसे दरसल pencil तो सिरफ उन्हीं लकडीों से बनाई जाती है जो कि बाद में सारपनर से छिल जाएं और इतनी कमजोर भी ना हों कि हाथों में ही तूट जाएं और इसलिए पूरी दुनिया में pencil बनाने के लिए देवदार पेड की लकडी का इस्तमाल किया जाता है अब सबसे पहले लकडीों को बड़ी बड़ी sheets में काटा जाता है और मशीन दवारा कुछी इस तरह इन पर सांचे बना दिया जाते हैं जिनके उपर लेड को रखा जा सके सबसे पहले इन साचों में अच्छे से glue बरी जाती है और फिर इसमें लेड को डाला जाता है ताकि वो अच्छी तरह से अपनी जगाए पर चिपक सके इस तरह की एक और वुडन सीट को इसके उपर रखा जाता है अब इन सीट्स को रखकर इने एक कंप्रेसर मशीन में डाल दिया जाता है जो की दोनों तरब से 900 किलो का फोर्स लगाते हैं और करीब एक गंटे तक ये प्रोसेस चलता है ताकि लकडी आच्छे से चिपक जाएं अब बारी आती है लकडी की सीटों को पैंसिल में बदलने की उसके बाद जो सीट्स कंप्रेसर में डाली गई थी उन्हें इस मशीन में डाल दिया जाता है और शेप्स के अकोर्डिंग उन्हें काट दिया जाता है नेटराज पैंसिल में हैगजाकन सेप को यूज किया जाता है जिसके लिए ये प्रोसेस दो बार करना पड़ता है अब इस काम के बाद इन पैंसिल्स को लिकविरिंग हैड के नाम की मशीन में डाला जाता है और इस मशीन का काम है उन पैंसिल्स को पेंट करना अब इसमें एक एक करके पैंसिल्स जाती है और रंगीन होकर बाहर निकलाती है और पैंसिल्स को सुखाने से पहले उन पर स्टेंप लगाई जाती है अब पैंसिल्स मार्केट में आने के लिए बिल्कुल तैयार है तो दोस्तों अगर आपको जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक जुरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में बाई बाई